नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चंचार जागेंद्र मिश्रा में। जो मनुष्य सुबह उठने के बाद ये चार काम करते हैं, जीवन भर गरीब ही रहते हैं। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय, श्री राधे। आज सुंदर भाव है, आप सभी के इतने सारे फ़ोन, इतने सारे मैसेज आ रहे हैं कि महाराज जी ऐसा कुछ बताओ जो हमें लाभ दे। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, ऐसी वो चार चीज़ें हैं जो हम सुबह उठकर कर रहे हैं और जिसके कारण ही हमारे घर में दरिद्रता का आगमन हो रहा है। सर्वप्रथम हमें अपना मंगल करने से पहले उस अमंगल को रोकना है जो हम नित्य कर रहे हैं और उनसे हम बचेंगे, तब हमारे जीवन से दरिद्रता, गरीबी दूर होगी और भगवान श्री कृष्ण माता लक्ष्मी जी की कृपा हम सबके परिवार पर होगी। और सबसे पहले आपको हम बता दें कि उन कर्मों को जो हमें छोड़ देने चाहिए। सबसे पहली बात, कभी भी प्रातःकाल जब हम सुबह उठें, कभी भी प्रातःकाल यानी कि सुबह चार बजे से लेकर सात बजे तक का जो समय होता है, वो प्रातःकाल हमें यानी कि भोग विलास में लिप्त नहीं रहना चाहिए। सर्वप्रथम इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए, जो हमें सुबह नहीं करना चाहिए, यानी कि भोग विलास बिल्कुल भी इसमें लिप्त नहीं रहना चाहिए। चाहे हम कितने भी बड़े गृहस्थी क्यों ना हो, चाहे हम कैसे भी क्यों ना हो, लेकिन कभी हमें सुबह के समय, भोर के समय, प्रातः समय, यह ब्रह्म बेला का समय, इसमें भोग वासना में लिप्त नहीं रहना चाहिए। जब हम भोग वासना में लिप्त रहते हैं तो भोग वासना ही हमारे जीवन में दरिद्रता, गरीबी को लाती है। पहली चीज़ है यह आप याद रखिए, कभी भी यानी कि वासना में लिप्त ना रहें। दूसरी बात, जिन्हें हमें सुबह नहीं करना चाहिए, जब हम प्रातःकाल उठें तो कभी भी प्रातःकाल उठकर अपने मुखमंडल को, अपने चेहरे को आईने में ना देखें। ये भी हम यानी कि ये भी दरिद्रता को, गरीबी को प्रकट करती है। तो अपने मुख को अपने यानी कि घर के आईने में ना देखें, कहीं पर भी आप आईना ना देखें। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखना चाहिए सुबह सुबह। तीसरी बात, जब हम प्रातःकाल उठें तो उठकर कभी भी किसी ऐसे दृश्य को ना देखें जिस दृश्य में लड़ाई झगड़े हो रहे हों, जैसे कि पशु पक्षी लड़ रहे हों, जैसे कि चित्रण हो या फोटो वगैरह वीडियो को। क्योंकि आजकल आदत क्या है, सुबह उठने के बाद तुरंत फ़ोन ले लेते हैं और उसमें जब हम फ़ोटो देख रहे हैं तो लड़ाई झगड़े की फ़ोटो वीडियो देख लेते हैं। तो फ़ोन जब देख रहे हैं तो ऐसे चित्रों को ना देखें, अथवा हम पशु पक्षियों की लड़ाई, इंसानों की लड़ाई, ऐसे कोई वाद विवाद जैसे सोकर उठे तो ये चीज़ें ना देखें। अब वहीं पर हम सुबह जब उठे तो उठकर यह कोशिश करें कि अपने ही घर में हम किसी से लड़ाई ना करें, जितना हो सके शांति से सुबह को निकाल दें। कोई ऐसा क्रोध यानी ना करें, उठकर लड़ने लगे, ये सब छोड़ दो। ये गरीबी को, दरिद्रता को लाती है घर में। घर में यानी कि सुबह सुबह उठने के बाद इस बात का आपको ध्यान रखना है कि लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखना है। चौथी बात, जो सुबह आपको उठने के बाद यानी कि नहीं करने चाहिए, सबसे पहले बिस्तर से उठते हैं तो कई लोग क्या होते हैं कि भूखे सोते हैं और आकर तुरंत यानी कि सोकर उठने के बाद भोजन करने लगते हैं, कुछ ना कुछ खाने लगते हैं। बहुत से लोगों को ऐसी आदत होती है, ब्रश भी बाद में करते हैं। तो ये बात आप ज़रूर याद रखें कि कभी भी सुबह उठकर खाना नहीं खाना चाहिए। ये चार चीज़ें ऐसी हैं मेरे प्यारे दोस्तों, यदि इनको आप त्यागोगे तो अपने जीवन में परिवर्तन देखोगे। परिवर्तन भी ऐसा होगा कि आपके जीवन में माता लक्ष्मी कृपा होगी, भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा होगी। तो सुबह यानी उठने के बाद ये चार काम आप बिल्कुल भी ना करें तो गरीबी आपके घर से कोसों दूर चली जाएगी। अब चार बात कौन सी है जो हमें करनी चाहिए सुबह सुबह? सुबह उठकर करनी चाहिए, इस पर आपको ध्यान दें। सबसे पहले जब हम सुबह उठें तो शास्त्र कहते हैं कि कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तो गोविंद है प्रभाते कर दर्शनम। तो सर्वप्रथम कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, हमें सर्वप्रथम उठकर अपने हाथों को निहारना देखना चाहिए, क्योंकि हाथों के अग्रभाग में माता लक्ष्मी जी का वास है। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, मध्य में माता सरस्वती का वास है। कर मूले तो गोविंद है और मूल भाग में गोविंद श्री कृष्ण जी का वास है। प्रभाते कर दर्शनम, सर्वप्रथम अपने कर का दर्शन करो। दूसरा कार्य जो हमें करना चाहिए वो यह है कि अपने बिस्तर से उठकर ही तुरंत हमें उस भूमि को प्रणाम करना चाहिए जिस भूमि पर हम पाँव रख रखने वाले हैं। चाहे जिस भूमि पर, यानी कि आप बिस्तर से जैसे उठें तो आपको तुरंत जब पाँव रखें तो माता से प्रार्थना करें और उनसे प्रार्थना करें कि आपके ऊपर पाँव रख रहे हैं, मैं विवश हूँ, मुझे पाँव रखना पड़ रहा है, मैं इसलिए आपसे क्षमा मांग रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको अपने पाँव से स्पर्श कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम पृथ्वी से क्षमा मांगे फिर चले। ये दूसरा काम जो करना चाहिए। तीसरा काम जो सबसे उत्तम है मेरे प्यारे दोस्तों, वो तीसरा क्या काम है? वो तीसरा काम है कि प्रातः उठकर सर्वप्रथम अपने जो घर में बड़े बुजुर्ग उनको हम प्रणाम करें, क्योंकि जब हम उनको प्रणाम करते हैं तो बड़ों बूढ़ों के मुख से सर्वप्रथम यही निकलता है कि तू आनंद में रह, तू खुशी में रह, तू जीता रह, तू प्रसन्न रह। तो सबसे पहले तो हमें माता पिता का आशीर्वाद मिलेगा। जब उनकी दुआएं मिलेगी तो दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो हमें पीछे कर दे या पीछे रह जाए। हमारी उन्नति निश्चित है, हमारा मार्ग निश्चित प्रशस्त रहेगा, आगे बढ़ेगा, जब हम अनेकों अनेक उपलब्धियों को प्राप्त कर पाएंगे। और चौथी बात, सूर्य भगवान को अर्घ देना, ये बात बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ये मत सोचना, क्योंकि स्वयं भगवान भागवत जी इस बात को कहते हैं। भगवान श्री कृष्ण जी ने भी भागवत में कहा कि जब स्वयं नारद जी भगवान की उन दिनचर्या का दर्शन करने के लिए गए उनसे मिलने, तो देखा कि स्वयं भगवान श्री कृष्ण क्या कर रहे हैं। तो एक चित्रण नारद जी ने देखा कि स्वयं भगवान सूर्य को अर्घ दे रहे हैं भगवान श्री कृष्ण, स्वयं भगवान संध्या बंदन कर रहे हैं, स्वयं भगवान श्री कृष्ण गायत्री जप कर रहे हैं। और आप खुद सोचो मेरे प्यारे दोस्तों कि जो स्वयं सृष्टि के रचयिता हैं वो कृष्ण भगवान, जो स्वयं भगवान है, स्वयं पार ब्रह्म परमेश्वर हैं, वो भी जब आनंद यानी कि मानव देव धारण करते हैं, गृहस्थी में प्रवेश करते हैं तो सूर्यदेव को अर्घ देते हैं। ऐसे ही हम भी गृहस्थ में रहकर संध्या वंदन यानी कि गायत्री की उपासना कर लें और फिर गायत्री का उपासना नहीं कर रहे तो कम से कम सूर्योदय को अर्घ जरूर दें। ये बात हम जरूर करें। तो ये चार बातें जीवन में उतार लो मेरे प्यारे दोस्तों, आप याद करोगे मुझे। जब भी कहोगे कहोगे कि भैया आपने इतनी वीडियो बनाई, लेकिन ये वीडियो, इसी वीडियो ने हमारे जीवन को बदल दिया। ये चार चीज़ें हैं ऐसी जो आपको करनी चाहिए और ये चार चीज़ें ऐसी हैं जो आपको नहीं करना चाहिए। यानी कि सुबह सुबह आप भोग विलास में लिप्त ना रहें, सुबह सुबह आप आईना ना देखें, सुबह सुबह लड़ाई झगड़े के चित्रण ना देखें और सुबह सुबह लड़ाई झगड़े से यानी कि वाद विवाद या फिर ना करें और झूठे यानी कि जो सोकर सोते हैं और सुबह उठते हैं तो सोकर यानी कि जब उठे तो सुबह सुबह आप यानी कि खाना वगैरह ना खाएं। ये चार चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और चार चीज़ें ऐसी हैं जैसे कि भगवान सूर्य को अर्घ देना या फिर आप बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना या फिर माता लक्ष्मी जी का स्मरण करके हाथ को देखना, ये चार चीज़ें। और साथ ही साथ आप पृथ्वी को स्पर्श करने से पहले उन्हें प्रणाम करना, ये चार चीज़ें हमेशा करना चाहिए सुबह सुबह। तो दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप मेरी बात से सहमत हैं, आपको मेरी बात अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। प्रेम से कहिएगा जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी।